स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो इस वीडियो में हम एक न्यू वैकेंसी के बारे में बात करेंगे जो कि आई हुई है नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड में। तो एनएफएल में ये वैकेंसी आई हुई है और किस पोस्ट के लिए है तो account assistant and management training के लिए वैकेंसी आई हुई है। तो जो Assistant Accountant की तैयारी कर रहे हैं यूपीपीसीएल या यूपीआरवीएनएल में, तो वो इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। तो क्योंकि यहाँ पे देखिए Assistant Accountant के वहाँ पे आता है नाम से और यहाँ पे Account Assistant के नाम से है। तो ये एक सुनहरा अवसर है आपको सरकारी नौकरी करने का। तो यहाँ पे जो वैकेंसी आई है इस बारे में हम बात करेंगे, पदों की संख्या कितनी है और आवेदन की अंतिम तिथि, आवेदन कब से शुरू हो रहे हैं और इसमें योग्यता आपकी क्या है, आयु क्या ले रहा है, एज लिमिट कितनी है और साथ ही साथ सिलेबस के बारे में भी बात करेंगे कि सिलेबस क्या है इसका और एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे जो Account Assistant की पोस्ट है इसके लिए। तो ये वैकेंसी आपकी एनएफएल में आई हुई है, नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड में। तो इसका जो मुख्यालय है, जो मेन ऑफिस है इसका, वो आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग और जो गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश में ही है। और यहाँ पे आपका जो यहाँ पे देख लें, डेट देख लीजिए, एक नवंबर को ये आपका आया हुआ है। और उसके बाद यहाँ से जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वो आपका कब से स्टार्ट हुआ है इस बारे में बात करेंगे। पहले हम इसके देख लेते हैं वैकेंसी पोजीशन क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि Account Assistant और यहाँ पे अलग-अलग यूनिट दी हुई है। जैसे नांगल यूनिट के लिए है यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंसी है नांगल यूनिट में यहाँ पे एक है और जो कि अनरिजर्व्ड है। और यहाँ पे आप पे स्केल देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपकी बठिंडा यूनिट में है, इसमें नंबर ऑफ पोस्ट आपकी एक ही है, एससी में है एक आपकी पोस्ट। उसके बाद नेक्स्ट में आप यहाँ पे देख सकते हो ये मार्केटिंग डिवीज़न में जो नंबर ऑफ पोस्ट है इसमें पाँच वैकेंसी हैं, जिसमें चार अनरिजर्व हैं और एक एससी के लिए है। उसके बाद यहाँ पे कारपोरेट ऑफिस के लिए भी वैकेंसी है, जो टोटल वैकेंसी आपकी पंद्रह वैकेंसी है टोटल, जिसमें अनरिजर्व की तीन है और एससी की वह एक और ओबीसी के लिए एक पोस्ट है। फिर यहाँ पे आप विजयपुर यूनिट के लिए देख सकते हैं जो टोटल वैकेंसी तीन है और यहाँ पे अनरिजर्व के लिए तीन वैकेंसी जो है टोटल अनरिजर्व के लिए हैं। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। और उसके बाद यहाँ पे देखिए डिटेल, यहाँ पे आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख सकते हो कि Account Assistant के लिए क्या है। यहाँ पे जो मिनिमम एज आपकी अठारह साल और मैक्सिमम आपकी तीस साल होनी चाहिए और B com with fifty percent marks, fifty percent marks के साथ आपका बी कॉम होना चाहिए। अगर फ़ीस के बारे में बात कर लेते हैं कि कितनी फ़ीस है इस पोस्ट के लिए, तो Assistant Accountant या Account Assistant की जो फ़ीस है वो आप यहाँ पे देख सकते हो दो सौ रुपये plus applica applicable bank charge, bank का चार्ज जो लगेगा प्लस दो सौ रुपये आपकी जो है फ़ीस है।
अब बात कर लेते हैं कब से कब तक आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 2 नवंबर से आप 1 दिसंबर तक इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये आपकी डेट है, तो 1 दिसंबर से पहले आप इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। अब यहाँ पे जब हम फॉर्म फिलअप करेंगे तो कुछ हमको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेगा। यहाँ पे आप देख ही सकते हो डॉक्यूमेंट टू बी अपलोडेड, जैसे टेंथ मार्कशीट है और यहाँ पे उसका साइज आप देख सकते हो, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन प्रूफ क्या क्या है और यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रूफ अगर आप किए हैं तो एक्सपीरियंस है उसके लिए, ये सारा आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमको डाउनलोड करना है। और यहाँ पे आप साइज़ भी देख सकते हो कि कितनी साइज़ होनी चाहिए। और मेन आपका फ़ोटो, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं फोटोग्राफ और सिग्नेचर, यहाँ पे two M B in J P G और जे जे पी ई जी और two M B in J P G और जे पी जी। तो ये सब हमको डॉक्यूमेंट जितना भी है, फ़ोटो सिग्नेचर सब हमको अपलोड करना है। अब बात कर लेते हैं क्या एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो ये एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन है और ये ऑफलाइन एग्ज़ाम है और इसमें नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं इस बारे में भी बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, उससे पहले आपको सेंटर बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ आपका एग्ज़ाम सेंटर हो सकता है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि ओ एम आर बेस्ड आपका टेस्ट होगा और रांची, झारखंड, लखनऊ, अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो लखनऊ सेंटर है आपका, चंडीगढ़ है और रायपुर आपका छत्तीसगढ़ है और उसके बाद न्यू दिल्ली में है, बेंगलुरु में है, अहमदाबाद में है, भोपाल मध्य प्रदेश में है। बाकी सारा आप देख सकते हो। अगर आप यूपी के हैं तो फिर लखनऊ का ही, लखनऊ ही सेंटर आप दे सकते हैं। अब अगर सिलेबस की बात करते हैं कि आएगा क्या, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ई नंबर पे कि O M R based will be have two parts. यहाँ पे आप देख सकते हो रिलेटिव एप्टीट्यूड, यहाँ पे देखिए आप कि जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा और जो ड्यूरेशन होगी वो टू आवर्स होगी, मतलब दो घंटे में होगा। और नंबर ऑफ जो क्वेश्चन होंगे वो 150 क्वेश्चन होंगे, तो 150 क्वेश्चन होंगे और दो घंटे का पेपर होगा आपका। और उसके बाद यहाँ पे जो हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे वो किस में होंगे, तो वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है। जैसे आप बीकॉम किया है आपने तो सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, सो सौ क्वेश्चन होंगे। और जो पचास क्वेश्चन होंगे वो आपके जनरल इंग्लिश के और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के और reasoning, competitive aptitude, reasoning and general knowledge awareness से रिलेटेड पचास क्वेश्चन होंगे। टोटल आपका एक सौ पचास का होगा और इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। There will be no negative marking for wrong answer. तो ये बहुत अच्छी बात है कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। और चीज़ यहाँ पे कोई इंटरव्यू नहीं है आपका, will be no interview. आपका जो आप जो रिटन टेस्ट होगा उसमें अगर आपका जो मार्क्स होंगे उसी पे मेरिट बनेगी और उसके बाद सिलेक्शन होगा आपका। तो अब ये लास्ट एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म कब से शुरू और कब से कब इसकी लास्ट डेट है। तो दो नवंबर से शुरू हो गए हुए हैं आपके एप्लीकेशन फॉर्म और एक दिसंबर तक आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अगर एग्ज़ाम की बात करें तो आपका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, तो ये एग्ज़ाम आपका जनवरी में, संभावना है कि जनवरी में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा।
उसके बाद जो दूसरी पोस्ट है वो इसमें आई हुई है आपकी इंगेजमेंट मैनेजमेंट ट्रेनिंग की, जो एनएफएल में आई हुई है। और यहाँ पे जो पोजीशन है नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ की, यहाँ पे आप देख सकते हो। टोटल वैकेंसी साठ हैं। और यहाँ पे जो अनरिजर्व यहाँ पे मैनेजमेंट ट्रेनिंग मार्केटिंग के लिए है, उसके बाद manage and management training fun F and A के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो। उसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रह रहा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो आप, एज इसमें अठारह से सत्ताईस ले रहा था, Account Assistant में आपका तीस तक था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे जो है आपका M B A, P G D M, P G D C N marketing में ये दो टू इयर्स का फुल टाइम्स का होना चाहिए। और यहाँ पे आप पूरी डिटेल देख सकते हो। ये आपका मार्केटिंग के लिए है। उसके बाद यहाँ पे एफ एंड ए के लिए bachelor degree with pass in final examination of C A, I C W A, C M A from institute of chartered account, ये पोस्ट ये आपका होना चाहिए। उसके बाद full bachelor degree in law, ये आपका लॉ के लिए, मैनेजमेंट ट्रेनिंग लॉ के लिए वैकेंसी आई हुई है, देख सकते हैं उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या ले रहा है। और इसकी जो फीस है वो सात सौ रुपये है, आप देख सकते हो कि सात सौ रुपये प्लस जो बैंक का चार्ज लगेगा वो अलग। अब इसमें आपका पर्सनल इंटरव्यू भी है, उसमें आपका इंटरव्यू नहीं था लेकिन यहाँ पे आपका इंटरव्यू भी इंटरव्यू भी है, देख सकते हैं आप, पर्सनल इंटरव्यू भी होगा इसमें आपका। और फॉर्म की लास्ट डेट कब तक इसको अप्लाई कर सकते हैं, तो वही है जो आप इससे पहले भी मैंने बताया था कि एक दिसंबर। तो यहाँ पे सारी जितनी भी डिटेल्स डिटेल्स थी मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी है कि पदों की संख्या क्या है, आवेदन की अंतिम तिथि क्या है, योग्यता, आयु, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं Assistant Accountant की तो Account Assistant का फॉर्म ज़रूर फिलअप करिएगा, तो ये बहुत अच्छा अवसर है आप लोगों के लिए। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।